Minor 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 का इस्तेमाल कई तरीके से किया जाता है, इसलिए इसके मीनिंग को ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले Minor का अर्थ होता है अल्पवयस्क, नाबालिग या अवयस्क, यानी कि जो वयस्क ना हो या बालिग ना हो। जैसे हमारे इंडिया में हम 18 साल से कम आयु का जो किशोर होता है या जो भी व्यक्ति होता है उसको हम Minor कहते हैं। इसके अलावा Minor का अर्थ होता है छोटा, गौण, लघु, न्यून या सूक्ष्म, यानी कि कोई चीज़ छोटी होती है या जो ज़्यादा महत्व की नहीं होती है उसको भी Minor कहते हैं, जैसे कि Minor प्रॉब्लम या Minor इंजरी, यानी कि मामूली चोट। इसके अलावा अप्रधान, अमुख्य या मामूली को भी Minor कहा जाता है। जैसे कि कोई डिग्री करते हैं तो उसमें दो सब्जेक्ट आप कई बार करते हैं, एक आपका मेजर होता है यानी मुख्य या प्रमुख होता है और दूसरा Minor होता है यानी अप्रधान या अमुख्य होता है। इसको इन सेंट इसको इन सेंटेंसेस से और अच्छे से समझ लेते हैं। It's only a minor problem, यह केवल एक मामूली समस्या है या यह केवल एक छोटी सी समस्या है। I don't want to go into the minor details now, मैं अब सूक्ष्म विवरणों में नहीं जाना चाहता हूँ, यानी कि मैं छोटी-छोटी डिटेल्स नहीं जानना चाहता हूँ।
चैनल पे और भी वीडियोस हैं जिन्हें आप जाके देख सकते हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।